दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें तो स्टॉक में फ्राइडे को काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। अब ये गिरावट इसलिए बन रही है क्योंकि बाजार में ज़बरदस्त गिरावट का माहौल है और जो स्टॉक लगातार दौड़ चुके हैं उनमें ज़बरदस्त बिकवाली हो रही है। एफआई की तरफ से जम के बिकवाली की जा रही है और इसके बीच में मार्केट मोजो ने भी इसमें सेल की रेटिंग दे दी है। अब यहाँ पे रिजल्ट आने वाला है हमारे सामने, साथ में कंपनी Dividend देने जा रही है। अगर इस समय शेयर खरीदेंगे तो Dividend का फ़ायदा भी मिलेगा क्योंकि रिकॉर्ड डेट अभी बाकी है। लेकिन इसके लिए सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है लटकती हुई तलवार ओएफएस की। क्या ओएफएस इस समय आएगा? अगर ओएफएस आएगा तो शेयर की प्राइस थोड़ी नीचे आने की संभावना और बन जाती है क्योंकि करंट प्राइस से नीचे ही ओएफएस लाने की संभावना बनती है। ऐसे में क्या है आगे की रणनीति उसको समझेंगे और क्या irfc में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके निवेश का ये सही मौका है। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले irfc के कारोबार की बात करें तो क्लोजिंग 134 पर थी, बीएसई पर 3.27% की काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली। स्टॉक 140 से नीचे आ चुका है क्योंकि देख सकते हो कि क्लोजिंग 139 के आसपास हुई थी गुरुवार की और फ्राइडे को भी इंट्राडे का हाई 139 के आसपास है, यानी 140 का स्तर टू टाइम। अब यहाँ पे देखो कि जो मार्केट मोजो की तरफ से इसमें सेल की कॉल दी गई है। तो देखो कि 25 अक्टूबर को स्टॉक में 3.45% की गिरावट हुई और यहाँ पे मार्केट मोजो का कहना है कि आपको स्टॉक को सेल कर देना चाहिए। उनके हिसाब से आने वाले इसमें और गिरावट की संभावना बन सकती है। इस समय स्टॉक 5 डे, 20 डे, 50 डे और 100 डे और 200 डे मूविंग एवरेज से नीचे आपको स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा और ये डाउन ट्रेड दिख रहा है, इसका स्टॉक आने वाले समय और निगेटिव रिटर्न दे सकता है। तो कुल मिला के देखो कि इस समय दबाव बना हुआ है। अब इसको जो ट्रिगर मिलेगा वो है इसका रिजल्ट। रिजल्ट बेहतर होगा तो फिर इसके अंदर हम तेज़ी की अपेक्षा फिर कर सकते हैं। तो यहाँ पे 4 नवंबर को कंपनी अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर करेगी। आशा है कि इस बार रिजल्ट बेहतर होगा, पिछला रिजल्ट ठीक था। अगर रिजल्ट शानदार होगा तो फिर यहाँ पे एक अच्छी तेज़ी की हम संभावना देख सकते हैं और रिजल्ट के ही दौरान यहाँ पे कंपनी की तरफ से Dividend का ऐलान भी किया जाएगा। तो कंपनी का बहुत ही शानदार ट्रैक रिकॉर्ड है, लगातार कंपनी ने Dividend दिया है जब से आईपीओ आया। आप देख सकते हो कि सबसे पहले यहाँ पे 9/2/2021 के अंदर यहाँ पे देख लो कि करीब 10.5% का Dividend दिया था कंपनी, यानी 1.05 रुपीज़ पर share Dividend दिया। और 2021 में इंटरिम Dividend दिया करीब 0.77 पैसे का। उसके बाद 2022 में कंपनी ने दो बार Dividend दिया जिसमें फाइनल Dividend था 63 पैसे का और उसी द-, दसवें महीने 2022 में इंटरिम Dividend दिया 80 पैसे का। उसके बाद अगर आप देखें तो 2023 में भी कंपनी की तरफ से दो बार Dividend मिला जिसमें देखो कि 7% का Dividend था पाँचवें महीने 2023 में, और इंटरिम Dividend 80 पैसे का मिला है देखते कि 2023 में दसवें महीने में। तो अब देखते हो कि इस बार फाइनल Dividend 70 पैसे का ऑलरेडी कंपनी ने पाँचवें महीने 2024 में दे दिया है, तो इस बार 80 पैसे का Dividend मिलने की पूरी अपेक्षा है। उसमें कोई ज़्यादा हम इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनका जो पिछले 2-3 साल का परिपाटी के हिसाब से देखें तो 80 पैसे और 70 पैसे का ही Dividend मिलता है, यानी हर साल 1.5 रुपये का Dividend कंपनी देती है। उस हिसाब से 80 पैसे का Dividend मिलने की इस बार पूरी उम्मीद है, क्योंकि पिछली बार 2022 और 23 में भी 80 पैसे का Dividend कंपनी ने दिया है और इसीलिए इस बार भी 80 पैसे का Dividend मिलने की पूरी उम्मीद है। तो रिकॉर्ड डेट भी हमारे सामने आ चुकी है, 12 नवंबर 2024 की रिकॉर्ड डेट है। इसका मतलब यह है कि 12 नवंबर के पहले पहले आपको शेयर खरीदने होंगे। आपके डीमैट में अकाउंट में अगर 12 नवंबर के पास शेयर होंगे तभी आपको ये Dividend का फ़ायदा मिल जाएगा। तो अभी आपके पास मौका है, आप शेयर खरीद सकते हैं और आप चाहे तो रिजल्ट का इंतजार कर सकते हैं। रिजल्ट के बाद भी अगर आप शेयर खरीदेंगे तब भी आपको Dividend तो मिल ही जाएगा। यहाँ पे गौर करने वाली कि जो फाइनेंशियल सर्विस वाले जो स्टॉक्स है वो Dividend नहीं देते ज़्यादा करके टिपिकली, उसके बावजूद भी irfc लगातार Dividend देने वाली कंपनी है। ये इसका एक बोले ट्रैक रिकॉर्ड अलग है और ये एक शानदार पीएसयू स्टॉक भी है। अब आप देख सकते हो कि ये कंपनी लगातार बेहतर रिजल्ट भी दे रही है और अब जो रिजल्ट आएगा उसके बाद एक पॉजिटिव संभावना फिर से स्टॉक के अंदर दिखाई दे सकती है। यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है, कंपनी का बिजनेस काफ़ी शानदार है। बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर इन्होंने फंड प्रोवाइड किया है। irfc ने करीब 13,764 लोकोमोटिव्स के ऊपर फंड प्रोवाइड किया है। इसके अलावा 76,735 पैसेंजर कोचेज़ को फंड प्रोवाइड किया है और two lakh sixty five thousand eight hundred fifteen wagon के ऊपर इन्होंने फंड प्रोवाइड किया है। तो देख सकते हो कि इनका जो टोटल मार्केट अब देखें तो 75% रोलिंग स्टॉक से आता है। रेलवे प्रोजेक्ट कंपनी के पास काफ़ी ज़्यादा है और आप देख सकते हो कि कंपनी लगातार तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा रही है। बहुत सारी रेलवे की इंफ्रा इंफ्रा कंपनियों को फंड प्रोवाइड करती है, जिसमें रेल विकास निगम लिमिटेड, इसके अलावा RailTel corporation, Konkan railway corporation, इसके अलावा इसके अलावा आप देखो कि पीपावाव रेलवे कॉरपोरेशन, इस तरह से इन कंपनियों को फंड प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद में इन्होंने अपना पोर्टफोलियो और बढ़ाने का ऐलान किया, जिसमें रेलवे के अलावा भी बहुत सारे जो प्रोजेक्ट है उनके ऊपर, जिसमें हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट हो और बहुत सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट, उसके ऊपर भी फंड प्रोवाइड करने के लिए इन्होंने अपने कारोबार को एक तरह से मजबूती से आगे बढ़ाने का तैयारी कर ली है। इससे में आने वाले समय कंपनी का बिजनेस और तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो आने वाला जो समय है काफ़ी अच्छा होने वाला है, लेकिन फिलहाल सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मार्केट में बिकवाली, और जो हो रही है I R F I की तरफ से लगातार हो रही है। और ऐसे में जब तक ये एफ आई की बिकवाली नहीं रुकेगी बाजार में तेज़ी नहीं बन पाएगी, और तेज़ी नहीं बनेगी तो शेयर की प्राइस भी ऊपर आना थोड़ा मुश्किल दिखाई दे रहा है। दूसरी इसके लिए जो चिंताजनक बात है वो है ओ एफ एस, जो एक लटकती तलवार है, क्योंकि अब आप देख सकते हो कि सरकार ने भी फैसला किया है कि कुछ सरकारी कंपनियों में ओ एफ एस उनको लाना है, जिसमें irfc लिस्ट में सबसे ऊपर है। तो देख सकते हो कि करीब 11.36 परसेंट की स्टेक है, उसको यहाँ पे सरकार को डाइल्यूट करना होगा और इसके माध्यम से सरकार 7600 करोड़ रुपीज़ की फंड रेज कर सकती है। तो 86.36 परसेंट की होल्डिंग है जिसको ट्रिम करके 75 परसेंट के आसपास लाना होगा। तो ओ एफ एस आएगा तो जो करंट प्राइस है थोड़ा नीचे आएगा। अभी प्राइस भी ऑलरेडी बहुत नीचे आ गई है। ऐसे में लोगों को चिंता होती है कि क्या ओ एफ एस की वजह से शेयर की प्राइस और गिर जाएगी। तो ये देखना होगा। अभी फ़िलहाल तो कोई डिसीजन लिया नहीं गया है सरकार की तरफ से कि ओ एफ एस कब लाया जाएगा, लेकिन आने वाले समय ओ एफ एस जरूर आएगा। लेकिन कंपनी का बिजनेस अच्छा है, आने वाले समय उम्मीद बेहतर है और ये स्टॉक कमाल करेगा। अब इसकी अगर हम फाइनेंशियल सेहत को देखें, सेंसेक्स और फाइनेंस कंपनियों के मुकाबले कैसा है प्रदर्शन, तो Indian railway finance corporation limited ने जब से आईपीओ आया पिछले तीन सालों में 73 परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई सेंसेक्स में 9 परसेंट की तेज़ी बनी है और बीएसई फाइनेंस में 8 परसेंट की ही तेज़ी बनी है। तो विनर यहाँ पे irfc है और लूजर आपको फाइनेंस सेक्टर दिखाई देगा। पिछले एक साल में इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने 86 परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई सेंसेक्स में 22 परसेंट की तेज़ी बनी है और बीएसई फाइनेंस में 20 परसेंट की तेज़ी है। तो यहाँ पर भी लूजर आपको बीएसई फाइनेंस ही दिखाई देगा। अगर हम बात करें थ्री मंथ की, तो irfc ने यहाँ पे 30 परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई सेंसेक्स में पॉइंट नाइन थ्री परसेंट की गिरावट हुई है, परंतु बीएसई फाइनेंस में पॉइंट वन सेवन परसेंट की तेजी है। तो लूजर यहाँ पे irfc है और विनर आपको यहाँ पे क्लियरली देखो कि बीएसई फाइनेंस दिखाई देगा। अब पिछले एक महीने की बात करें तो irfc यहाँ पे पंद्रह परसेंट गिर चुका है। इस दौरान सेंसेक्स में छः परसेंट की गिरावट हुई है और फाइनेंस में भी छः परसेंट की गिरावट है। तो पिछले एक महीने में बड़ा लूजर दिखाई देगा आपको irfc. सभी इंडेक्स के अंदर गिरावट है, लेकिन जो गिरावट बढ़ी है वो irfc में काफ़ी ज़्यादा बिकवाली का दबाव बना हुआ। पीएसयू स्टॉक काफ़ी नीचे दिख रहे है इस समय, लेकिन ईयर टू डेट के हिसाब से रिटर्न इसका पैंतीस प्रतिशत पॉजिटिव है, जो बहुत ही अच्छी बात है। इस दौरान सेंसेक्स में लगभग नाइन पॉइंट नाइन वन परसेंट यानी दस प्रतिशत की तेज़ी बनी है और बीएसई फाइनेंस में एट परसेंट की तेज़ी बनी है। तो विनर ईयर टू डेट के हिसाब से भी यहाँ पे irfc है और इसलिए हम आशा करें कि आने वाले समय irfc बेहतर कर सकता है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि irfc में निवेश करें। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.